दाये हम अपणों सबी हवेलं जदी दाये ज्य पमाणं चुके ज्य छलम लगे तव्वं निजविभव से एक एप ही दिखला रहा करना मनन पर नहीं करना छले ग्रहन यदी हो कहीं कुछे स्खलन मैं उस एकत्व विभत्व भगवान आत्मा को निजवैभव से दिखाता हूँ यदी मैं दिखाऊं तो प्रमाण करना स्वीकार करना और यदी चूक जाऊं तो छल ग्रहन नहीं करना नवि हो दियप्पमत्तो नपमत्तो जान गोदु जो भावो एवं भणंति सुद्धं नादो जोसो दुसो चेवर ना अप्रमत है ना प्रमत है बस एक ग्यायक भाव है इस भाति कहते शुद्ध पर जो ग्यात वह तो वही है जो एक ग्यायक भाव है वह अप्रमत्त भी नहीं है और प्रमत्त भी नहीं है इस प्रकार उसे शुद्र कहते है और जो ग्यायक रूप से ग्यात हुआ वह तो वही है अन्य कोई नहीं ववहारे नुवदिस्सदी नानिस्स चरित्त दंसनं लानं न विलानं न चरित्तं न दंसनं जानगो सुद्धो दिग ग्यान चारत जीव के है यह कहाव वहार से नाग्यान दर्शन चरन ग्यायक शुद्ध है परिमात से ग्यानी के ग्यान दर्शन और चारित्त ये तीन भाव व्यवहार से कहे जाते हैं निश्चे से ग्यान भी नहीं है दर्शन भी नहीं है और चारित्त भी नहीं है ग्यानी तो एक शुद्ध ग्यायक ही है जहन विसक्क मनज्यो अनज्य भासं विना दुगाहे दुं तहववहारे नविना परमत्थुवदेशन मसक्कम अनार्य भाशा के भी न समझा सके न अनार्य को बस त्यों ही समझा सके न विवहार बिन परमत्थ को जिस प्रकार अनार्य भाशा के बिना अनार्य जन को कुछ भी समझाना सम्भव नहीं है उसी प्रकार व्यवहार के बिए